करोना वाइरस को आधिकारिक तोर पर एक महमारी खुशित किया गया है। प्रतिष्टित New England Journal of Medicine में कुछ दिन पहले प्रकाशित एक अध्यायन में इस बात पर गौर किया गया कि करोना वाइरस मानव शरीर के बाहर हमारे घरों, आफिसों और दूसरी जगाओं की सतों पर कितनी देर तक चीवित रह सकता है। यह पाया गया कि वाइरस स्टेनलेस स्टील और प्लास्टिक पर तीम दिन तक और कार्डबोर्ट पर एक दिन तक जीवित रह सकता है। लेकिन जो बात वाकई आश्चर यजनक थी कि वाइरस तामवी की सतों पर चार घंटे भी जीवित नहीं रह पाया। यह कोई पहला अधेयन नहीं है। जो यह बताता है कि वाइरस और बाक्टीरिया को नश्ट करने में तामबा बहुत असरदार है। अमेरिका के अस्पतालों में एक क्लिनिकल परिक्षन में यह पाया गया है कि इंटेंसिफ के अर्यूनिटों में तामवी की सतहों का उप्योग 97 प्रतिशत बैक्टीरिया को मार देता है जो संक्रमन के खत्रे को 40 प्रतिशत तक कम कर देता है। तामवी को जिस तरह से घर में रखा जाना चाहिए उसके लिए एक पूरा विज्यान है कि इसे कैसे रखें किस तरह के बरतन में रखें इसे कैसा बरताव करें। पूर्व में पारंपर एक रूप से कोई भी पानी को बिना शीष जुकाए उसे नहीं पीता, क्योंकि पानी आपके अंदर किस तरह का बरताव करता है, ये इस पर निर्भर करता है कि आप उसके साथ कैसा बरताव करते हैं, पानी जिस तरह की यादाश्त और बुद्धिमत्त रखता है, और पानी का हर अणू और पानी का हर स्त्रोत बहुत अलग-अलग होता है, और ये आपके भीतर कैसा बरताव करता है, वो भी बहुत अलग होता है, वो सकता है वो हर चीज बस H2O हो, लेकिन ये हमेशा एक ही तरह बरताव नहीं करता, तो पानी के साथ कैसा बरता लेकिन अगर इसे बहुती आसान तरीके से कहें तो आप पानी को रात भर या लगभग 6 घंटे तामवे के बरतन में रखने के बाद उसे पीएं तो आप देखेंगे कि पानी बहुत अलग महसूस होगा और तमामों छोटी मोटी बीमारियों को जो लोगों को हैं पानी को बस एक उचित स्थान पर रख कर ठीक किया जा सकता है। उप्योक्त स्थान का मतलब है कि वहाँ परियाप्त खुली हवा हो और सबसे बढ़कर कि आप उसके साथ कैसा बरताव करते हैं आपकी भावनाएं पानी के बारे में आपके विचार और इस बारे में सचितन हो या पानी के प्रती प्रेम या पानी के प्रती उल्लास महसूस करने का प्रयोग कर रहा हूँ। आप देखेंगे कि पानी आपके भीतर बहुत ही अलग तरह से बरताव करेगा। उनके पीने के पानी को बदलने से और उसे वे कैसे पीते हैं उससे कई लोगों को मैंने पुर